जीवन में आने वाली कठिनाइयों से बचना नामुमकिन है। हालांकि, यदि आप सक्रिय और प्रेरित रहते हैं, तो आप उनसे निपटने में सफल हो सकते हैं। इस वीडियो में हम आपके साथ बात करेंगे कि कठिन समयों में अपने आप को प्रेरित कैसे रखें। पहला टिप है आपके लक्ष्यों को याद रखना। आप अपने लक्ष्यों को सामने रखते हुए अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते हैं। इसलिए अपने उद्देश्यों को लिखें, उन्हें दैनिक याद करें और अपने लक्ष्य की ओर सफलता के लिए प्रयास करें। दूसरा टिप है आपकी सोच को सकारात्मक रखना। जब आप अपने स्वयं को सकारात्मक बनाए रखते हैं, तो आप किसी भी समस्या के सामने खड़े होने के लिए तैयार होते हैं। अपनी सोच को सकारात्मक बनाए रखने के लिए आप एक सकारात्मक दृष्टिकोण का चयन कर सकते हैं। सकारात्मक सोच को विकसित करने के लिए मैं आपको मेडिटेशन और अभ्यास करने की सलाह दूं। तीसरा टिप है समय पर अवलोकन रखें। अपने समय को अच्छी तरह से संचालित करना बहुत महत्वपूर्ण है, खासकर जब आप कठिनाइयों का सामना कर रहे होते हैं। एक संगठित दिनचर्या बनाएं जिसमें आपके कार्यक्रम और काम शामिल हों जो आपके लक्ष्यों की ओर आगे बढ़ते हैं। एक अच्छी तरीका है कि आप एक दैनिक कार्यक्रम तैयार करें जिसमें आपके सभी अनुभव, उद्देश्य, उत्साह आदि शामिल हों। चौथा टिप है आपके सुरेखित को अभ्यास करना। जब आप कुछ नया करना शुरू करते हैं तो उसमें सफलता हासिल करने में समय लगता है। आपको अभ्यास करने की आवश्यकता है ताकि आप उसमें महारत हासिल कर सकें। इसलिए अपने सुरेखित को नियमित रूप से अभ्यास करें और अपनी कला को सुधारने का प्रयास करें। और अंत में पांचवा टिप है आपके व्यक्तिगत विकास को ध्यान में रखना। कठिन समयों में आपके व्यक्तिगत विकास को आगे काट दिए गए टिप पाँच के बारे में है। और अंत में पांचवा टिप है आपके व्यक्तिगत विकास को ध्यान में रखना। कठिन समयों में आपके व्यक्तिगत विकास को ध्यान में रखना बहुत महत्वपूर्ण है। आपको निरंतर अपने आप को सुधारते रहना चाहिए और अपने विकास के लिए उत्साहित रहना चाहिए। यह आपके सफलता के लिए एक महत्वपूर्ण चरण होगा। उम्मीद है कि ये टिप्स आपके जीवन में उत्साह, सफलता और संतुलन लाएंगे। हमें यकीन है कि आप अपने आप को उत्साहित और प्रेरित रखेंगे और अपने लक्ष्यों की तरफ बढ़ते रहेंगे। अगली बार तक धन्यवाद।